हाँ जी बताएं sir, L N T Tech क्या व्यू है?
L&T Tech दीप नंबर्स ऐसे बहुत बुरे नहीं हैं। हाँ, नंबर्स मिस है, इसमें कोई डाउट नहीं, उम्मीद से थोड़े से कम रहे, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने गाइडेंस मेंटेन किया है। इससे दो तीन चीजें साफ नजर आती। पहले मैं आपको लेवल्स दे दूं। सपोर्ट लेवल नीचे में 5180 और 5220 दो सपोर्ट है। ये दो फ्यूचर्स के लेवल बता रहा हूं, इन पे नजर रखिए। और हायर साइड पे 5450 है। क्लियर है? अब मैं क्यों आपको बाय सेल के बजाय लेवल्स दे रहा हूं वो मैं समझाता हूं आपको। उम्मीद से कमजोर नतीजे है, लेकिन गाइडेंस मेंटेन किया है। और ये जो गाइडेंस मेंटेन किया इससे एक चीज लगती है कि ठीक है रिजल्ट खराब है, लेकिन कंपनी के लिए सबसे बुरा समय था वो बीत गया। और आईटी शेयरों में कमोबेश सब में ये एक सिस्टम समझ में आ रहा है कि सबसे बुरा समय आपका निकल रहा है, तो वो एक बड़ा पॉजिटिव है। और इसलिए अगर आज गैप से नीचे खुलेगा तो I am a buyer. LTTS खराब नंबर्स के दम पर बेचना नहीं है, लेना है।
गॉट इट
दो परसेंट तीन परसेंट मिल जाए, I don't know कितना मिले मार्केट के मूड माहौल के साथ में, ये खरीदना है आपको। तो इसलिए इस पर ध्यान खरीदारी का रखें, लोअर लेवल से आपको खरीदारी का सोचना। एक और स्टॉक है जिस स्टॉक इसमें नहीं है लेकिन मैं बताना चाहता हूँ, वो है wipro.
जी, Wipro साढ़े आठ परसेंट।
कल wipro का एडीआर भी काफी तेजी से घट गया, साढ़े आठ परसेंट घटा है। कोई ऐसी खास बात नहीं है, <laughs> ठीक है, किसी एक ब्रोकरेज को कम पसंद आता घटा है। अगर wipro साढ़े आठ परसेंट घटे तो आप बाकी सब छोड़ के wipro ही लीजिएगा।
अच्छा, ऐसा है।
हाँ, और सब छोड़ दीजिए और कुछ भी मत लेना, सिर्फ wipro लेना। आठ परसेंट अगर घट जाए तो।
हम्म
मैं फिर कहूंगा आपको एक चीज समझिए, एडीआर के दम पर हम भी उतना ही गिरेंगे, ये माइंडसेट क्लियर करिए।
हम्म
जिन स्टॉक्स में एफआईएस की होल्डिंग ज्यादा है उनमें एफआईएस का रिएक्शन ज्यादा आता है, ठीक है।
यस सर, correct
और wipro का एडीआर भी घटने का, wipro को रिजल्ट से थोड़ी घट रहा है, है ना। एक किसी ब्रोकरेज की डाउन और एक ब्रोकर पूरा मार्केट नहीं है ना, तो ये ओवर रिएक्शन है।
यस सर,
और इस ओवर रिएक्शन में अगर आपको आठ नौ परसेंट नीचे मिलता है wipro, सात परसेंट नीचे मिलता है, छह परसेंट नीचे मिलता है, नौ परसेंट ले लो, प्यार से ले लो।
over reaction ले लो।
आईटी हमारा इस साल का सेक्टर है, wipro हमें बहुत पसंद है।
हम्म
ओरेकल फाइनेंस के बाद अगर मुझे कोई एक स्टॉक इस साल के लिए पसंद है तो वो दूसरा wipro है।
हम्म सही बात है,
इसलिए आप आराम से आठ परसेंट मिले तो आपको जिन जिन एफ आई, एफ आई ने एडीआर को नीचे किया उनको धन्यवाद जरूर बोलना। देखो, बी ग्रेटिट्यूड, ग्रेटफुल, हाँ, जिनकी वजह से आपको सस्ता मिल रहा है उनके लिए ग्रेटिट्यूड भी होना चाहिए आपका, तो कोई डरने की बात नहीं।
होना चाहिए। Got it.